नमस्कार दोस्तों, मैं उपेंद्र सिंह और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब channel Anmol study online. स्वागत है आप सबका एक नई वीडियो में। दोस्तों आज हम आपके बीच लेकर के आए हैं Class 8 Science. जी हाँ दोस्तों, Class 8 Science का सातवां चैप्टर दहन एवं ज्वाला। जी हाँ दोस्तों, बने रहिए पूरी वीडियो तक और देखिए आज हम आपके बीच दहन एवं ज्वाला से जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न हैं उन सभी प्रश्नों को आपके बीच लेकर के आया हूँ और ये सारे सवाल आपके 2022 का बोर्ड एग्जाम में देखने को मिल जाएंगे। तो देखिए पूरी वीडियो देखिए, स्किप बिल्कुल ना करें और साथ ही वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें और अधिक से अधिक लोगों में शेयर करने का कार्य करेंगे। तो देखते हैं आज का पहला सवाल, देखते हैं क्या है। फर्स्ट क्वेश्चन है, दहन के लिए आवश्यक है पहला हवा, दूसरा पानी, तीसरा आग, चौथा ज्वाला। देखिए दोस्तों, दहन के लिए क्या आवश्यक है? दहन मीन्स किसी भी चीज़ को जलाने के लिए क्या आवश्यक है? तो दोस्तों यहाँ पे सही जवाब होगा हवा। हवा जो है दहन के लिए बहुत ही आवश्यक है। हवा के बिना ऑक्सीजन, यानी हवा में ऑक्सीजन होना चाहिए, तो ऑक्सीजन के बिना दहन की क्रिया नहीं हो सकती है। आगे देखते हैं दोस्तों, दोस्तों दूसरा सवाल, निम्न में कौन ज्वलनशील पदार्थ है? ऑप्शन देखते हैं, लकड़ी, कोयला, पेट्रोल और पत्थर। देखिए दोस्तों, ज्वलनशील यहाँ पे कह रहा है, ज्वलनशील मतलब जो ईंधन का काम करता है, यानी ज्वलनशील होता है वो। तो देखते हैं यहाँ पे आप जैसे कि देख पा रहे हैं, लकड़ी आपका ये दहनशील है क्योंकि ये जलता है, कोयला दहनशील है, पत्थर ये दहनशील नहीं है, लेकिन यहाँ पे जो पेट्रोल है ये वाला, ये आपका ज्वलनशील है, ठीक है। ज्वलनशील पदार्थ आपका पेट्रोल यहाँ पे हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है दोस्तों क्वेश्चन नंबर थ्री, निम्नांकित में कौन सा दहनशील पदार्थ है? निम्नांकित में कौन सा दहनशील पदार्थ है? देखिए अभी दहनशील बताएं, दहनशील मतलब जो जलता है। तो यहाँ पे ऑप्शन है ए कांच, बी लोहे का कील, तीसरा सीमेंट, चौथा किरोसिन। दोस्तों यहाँ पे दहनशील पदार्थ आपका ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा, किरोसिन दहनशील पदार्थ है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर, निम्नांकित में कौन सा दहनशील पदार्थ नहीं है? यहाँ पे कह रहा है निम्नांकित में कौन दहनशील पदार्थ नहीं है, नहीं है, निगेटिव ध्यान दीजिएगा, ठीक है। ये लकड़ी ये आपका दहनशील है, पेट्रोल दहनशील है, कोयला दहनशील है, लेकिन पत्थर दहनशील नहीं है। तो यहाँ पे सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा, पत्थर ये आपका दहनशील पदार्थ नहीं है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर फाइव, विद्युत उपकरणों में लगी आग बुझाने के लिए सबसे अच्छा अग्निशामक है। ऑप्शन देखते हैं दोस्तों, पानी, पेट्रोल, कार्बन डाइऑक्साइड और तेल। दोस्तों जानकारी के लिए मैं बता दूं, विद्युत उपकरणों में लगी आग को बुझाने के लिए सबसे अच्छा अग्निशामक जो है वो है कार्बन डाइऑक्साइड। जी हाँ दोस्तों, कार्बन डाइऑक्साइड के माध्यम से विद्युत उपकरण में जो आग लग जाती है उसे हम आसानी से बुझा सकते हैं। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला सवाल है दोस्तों, दहन की क्रिया के लिए निम्न में कौन सी शर्त आवश्यक है? देखिए दोस्तों, दहन की क्रिया यानी कि दहन की क्रिया के लिए कौन सी शर्त आवश्यक है आपको यहाँ बताना है। पहला है अदहनशील पदार्थ की उपस्थिति, पदार्थ के ज्वलन ताप की प्राप्ति, वायु की अनुपस्थिति, इनमें से कोई नहीं। देखिए दोस्तों, यहाँ पे एक एक करके हम देखते हैं कि अदहनशील पदार्थ, अदहनशील पदार्थ उसको कहते हैं जो पदार्थ नहीं जलता है वो अदहनशील पदार्थ हुआ। और पदार्थ के ज्वलन ताप की, ज्वलन ताप की प्राप्त प्राप्त यानी ये आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसके बिना दहन की क्रिया नहीं होगी। और आगे वायु की अनुपस्थिति, देखिए दोस्तों वायु की अनुपस्थिति में आग नहीं जल सकती, दहन नहीं हो सकती है, ये भी नहीं होगा और ये तो नहीं होगा। तो दोस्तों यहाँ पे हम देख पा रहे हैं ऑप्शन नंबर दो जो है मेरा ये सही जवाब होगा, इस, इस प्रश्न का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर दो, पदार्थ की ज्वलन ताप की प्राप्ति। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन, लकड़ी का जलना किस प्रकार के दहन का उदाहरण है? क्वेश्चन है लकड़ी का जलना किस प्रकार के दहन का उदाहरण है? पहला मंद दहन, दूसरा विस्फोटक, तीसरा स्वतः दहन और चौथा इनमें कोई नहीं। देखिए दोस्तों तीनों का मतलब समझते हैं, आइए एक करके समझते हैं। मंद दहन मतलब धीरे धीरे जलना, ठीक है, मंद दहन मतलब धीरे धीरे जलना। विस्फोटक मतलब अचानक विस्फोट के साथ मतलब जल जाना और उसका विस्फोट आने की आवाज़ आ उसे निकलता है, जैसे कि पटाखा हुआ विस्फोटक पदार्थ। स्वतः दहन मतलब अपने आप जलना और इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे दोस्तों लकड़ी का जलना ये कहलाएगा मंद दहन, ठीक है। ऑप्शन नंबर एक यहाँ पे सही जवाब होगा, आप इसे नोट कर लें। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एट की ओर। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर एट में है, निम्न में किस ईंधन का ऊष्मीय मान सबसे अधिक होता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। लकड़ी, केरोसिन, एलपीजी और हाइड्रोजन। देखिए दोस्तों किस ईंधन का ऊष्मीय मान सबसे अधिक होता है, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों हाइड्रोजन का ऊष्मीय मान सबसे अधिक होता है, यहाँ पे ऑप्शन नंबर चार इसका सही जवाब होगा, हाइड्रोजन। हाइड्रोजन का ऊष्मीय मान सबसे अधिक होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ज्वाला में कितने क्षेत्र होते हैं? देखिए दोस्तों ज्वाला में कितने क्षेत्र होते हैं? पहला चार, दूसरा तीन, तीसरा पाँच, चौथा दो। तो ज्वाला में तीन क्षेत्र होते हैं दोस्तों, ऑप्शन नंबर यहाँ पे दूसरा नंबर सही होगा, तीन क्षेत्र। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर दस, कागज़ के कप में पानी डालकर गर्म करने पर क्या होगा? देखिए कागज़ के कप में पानी डालकर गर्म करने पर क्या होता है? पहला कागज़ का कप जल जाएगा, दूसरा कागज़ का कप नहीं जलेगा, कागज़ नीचे से फट जाएगा अथवा इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों यहाँ पे सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा, कागज़ का कप नहीं जलेगा। कागज़ के कप में पानी अगर डाल देंगे और जब उसको गर्म करेंगे तो कागज़ का कप नहीं जलता है, ठीक है, इसे नोट कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं।
क्वेश्चन नंबर ग्यारह, किसी पदार्थ के दहन का पोषक पदार्थ है। देखिए किसी पदार्थ के दहन मतलब कोई भी पदार्थ अगर दहन होता है तो उसका पोषक पदार्थ कौन सा है, किसके बिना वो दहन नहीं होगा। तो यहाँ पे ऑप्शन देखते हैं, पहला कार्बन, दूसरा कार्बन मोनोऑक्साइड, तीसरा ऑक्सीजन, चौथा जल। दोस्तों कार्बन, कार्बन मोनोऑक्साइड और जल ये तीनों नहीं होगा। ऑप्शन नंबर यहाँ पे थ्री नंबर का हो जाएगा ऑक्सीजन, क्योंकि ऑक्सीजन रहने से ही दहन की क्रिया संभव हो पाती है। अगला सवाल है दोस्तों क्वेश्चन नंबर बारह, निम्न में कौन सी गैस दहन में उपयोगी है। देखिए यहाँ पे दहन का पोषक पूछा था और यहाँ पे दहन में उपयोगी पूछा है, तो यहाँ भी वही होगा, ऑप्शन नंबर दो इसका सही जवाब होगा ऑक्सीजन। तो ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह देखते हैं, एलपीजी का जलना एक उदाहरण है। देखिए दोस्तों एलपीजी का जलना तीव्र दहन का अथवा स्वतः दहन का अथवा मंद दहन का अथवा विस्फोट का। ठीक है, तो एलपीजी क्या है? एलपीजी जो जलता है वो तीव्र गति से जलता है। जैसे हम लोग एलपीजी गैस जो सिलेंडर होता है हमारे किचन में, जो सिलेंडर हम लोग रखते हैं जिससे खाना पकता है, वो सिलेंडर में जब हम लोग गैस खोलते हैं और जब लकड़ी जलाते हैं तो कितना तेज़ी से वो जलता है, इसका मतलब तीव्र दहन हो गया वो। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे एक सही जवाब होगा। आगे बढ़ते हैं, ईंधन के ऊष्मीय मान का मात्रक कौन है? देखिए ईंधन के ऊष्मीय मान का मात्रक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पहला केजी, दूसरा केजी, केजे, केजे मतलब किलो जूल प्रति किलोग्राम, और तीसरा किलो जूल और चौथा किलो प्रति जूल। तो यहाँ पे सही जवाब होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर दो, किलो जूल प्रति किलोग्राम ईंधन का ऊष्मीय मान का मात्रक होता है। अगला सवाल है, निम्न में कौन स्वतः दहन का उदाहरण है? देखिए स्वतः दहन मतलब जो अपने आप जल जाता है, जैसे श्वेत फास्फोरस ऑप्शन में लकड़ी का जलना, पटाखा, इनमें से कोई नहीं। देखिए एक करके समझाते हैं यहाँ पे दोस्तों। लकड़ी का जलना, बिना जलाए लकड़ी अपने आप नहीं जलता है, पटाखा अपने आप नहीं फूटता है, और ये तो नहीं होगा, तो क्या होगा, बचा क्या? ऑप्शन नंबर एक बचा, एक यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा श्वेत फास्फोरस। ये स्वतः दहन का उदाहरण है, यानी ऑटोमेटिक ये जल जाता है श्वेत फास्फोरस। ठीक है, आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अब देखते हैं अभ्यास प्रश्नोत्तर। हमारे जो आपका सेवन चैप्टर है दहन और ज्वाला, उसका कुछ अभ्यास प्रश्न है यहाँ पे, ये देखते हैं अभ्यास प्रश्नोत्तर। पहला में है सही उत्तर चुनना है। फर्स्ट क्वेश्चन है, दहन की क्रिया के लिए निम्नलिखित में कौन सा शर्त आवश्यक है? ऑप्शन है दहनशील पदार्थ की उपस्थिति पहला, दूसरा पदार्थ के ज्वलन ताप की प्राप्ति, और तीसरा वायु की उपस्थिति, और घ में इनमें सभी। तो दोस्तों यहाँ पे एक एक करके देखते हैं। फर्स्ट में है दहनशील पदार्थ की उपस्थिति, ये बहुत ही जरूरी है, इसके बिना दहन की क्रिया नहीं होगी। दूसरा पदार्थ के ज्वलन ताप की प्राप्ति, ये भी जरूरी है, और तीसरा वायु की उपस्थिति, इसके बिना तो दहन की क्रिया संभव ही नहीं है। तो दोस्तों ये तीनों पॉइंट आपके लिए, तीनों जो है पहला दूसरा तीसरा तीनों जरूरी है। इस हिसाब से ऑप्शन नंबर यहाँ पे चार नंबर हो जाएगा, इनमें सभी, ये सही जवाब होगा। सभी अगर दे देते हैं मतलब तीनों मेरा आ जाता है। ठीक है, अगला सवाल है निम्नांकित में किस ईंधन का ऊष्मीय मान सबसे अधिक होता है? देखिए सबसे अधिक किस ऊष्मीय मान, अभी हम आपको क्या बताएं, पहला लकड़ी है, दूसरा में केरोसिन है, तीसरा में एलपीजी है और चौथा में हाइड्रोजन है। तो दोस्तों किस ईंधन का ऊष्मा मान सबसे अधिक होता है? तो यहाँ पे सही जवाब होगा हाइड्रोजन। ठीक है, हाइड्रोजन का ऊष्मा मान सबसे अधिक होता है। अगला क्वेश्चन, निम्नांकित में कौन सा पदार्थ दहनशील है? देखिए दहनशील कौन सा है, तो ऑप्शन देखते हैं एक करके। पहला है कांच, दूसरा लोहे का कील, ग सीमेंट और घ केरोसिन। ये क्वेश्चन इसके पहले हम देख चुके हैं उसमें, तो सही जवाब होगा केरोसिन, ये दहनशील है। आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है, निम्नांकित में कौन सा पदार्थ अदहनशील है? अदहन मतलब जो नहीं जलता है, जैसे कि ऑप्शन में लकड़ी हो गया, ये तो दहनशील हो गया, कोयला ये दहनशील हो गया, पेट्रोल दहनशील हो गया, तो पत्थर ये आपका अदहनशील है, यानी ऑप्शन नंबर यहाँ पे क्या हो जाएगा, घ नंबर सही होगा, पत्थर। ठीक है, अगला सवाल है, किसी पदार्थ के दहन का पोषक पदार्थ। अभी ये क्वेश्चन उसमें भी पूछा था, किसी पदार्थ के दहन का पोषक पदार्थ क्या है। ऑप्शन है पहला कार्बन, दूसरा जल, तीसरा ऑक्सीजन और चौथा में है कार्बन मोनोऑक्साइड। यही क्वेश्चन सेम उसमें भी पूछा था, इसके पहले वाले सवाल में आप देखे होंगे। यहाँ पे अभ्यास प्रश्नोत्तर में भी ये सवाल है, इसका मतलब ये सवाल वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, आप इसे, ये आपका ये चौथा नंबर ये भी पूछा था, तीसरा नंबर भी पूछा था, पांचवा भी पूछा है, है ना। तो यहाँ पे सही जवाब होगा दोस्तों ऑक्सीजन, दहन का पोषक पदार्थ ऑक्सीजन है, ऑप्शन नंबर ग यहाँ पे सही होगा। खाना पकाने के लिए सबसे अच्छा ईंधन कौन सा है? देखिए खाना पकाने के लिए सबसे अच्छा ईंधन कौन सा है? पहला लकड़ी, दूसरा कोयला और तीसरा में एलपीजी और चौथा में हाइड्रोजन। ठीक है, तो सबसे यहाँ जो ए, सबसे बेस्ट जो होता है यानी सबसे अच्छा जो ईंधन होता है वो होता है एलपीजी खाना पकाने के लिए। ऑप्शन नंबर ग यहाँ पे सही जवाब होगा। तो दोस्तों आज का इतना ही सवाल इस चैप्टर से लिया गया था। और तो वीडियो कैसा लगा कमेंट में बताइएगा, और वीडियो अगर अच्छा लगा होगा तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और खूब शेयर कीजिएगा, अधिक से अधिक लोगों में शेयर कीजिएगा, ताकि आपके साथ आपके जो अन्य साथी हैं वो भी इस वीडियो का भरपूर फ़ायदा उठा सकते हैं, लाभ ले सकते हैं। तो दोस्तों बने रहिए, लगातार हमारे चैनल पे वीडियो आते रहते हैं और आप उसे देखिए देखिए समझिए और परीक्षा की तैयारी कीजिए, क्योंकि आपका बोर्ड एग्जाम बहुत ही नज़दीक है। हमारी शुभकामना आपके साथ हमेशा रहेगी। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और एक बात और दोस्तों, अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आपसे विनती है कि हमारे चैनल को जल्दी सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे कि चैनल पर जो भी वीडियो आएगी उसकी नोटिफिकेशन आपको पहले मिलेगी और आप सबसे पहले उस वीडियो को देख पाएंगे। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।